हमारे साथ मौजूद हैं हरियाणा सरपंच एसोसिएशन की उपाध्यक्ष और महिला sarpanch. मैडम, किस तरीके से देखती हैं बैठकों का दौर जो है वो तीसरे चरण की बैठक अब शुरू हो रही है, कहाँ पर जो है वो पेच फंसा हुआ दिखाई दे रहा है?
देखो, कल जो हमारी मीटिंग हुई उसके अंदर काफ़ी हद तक जो भी हमारे आपस में विचार थे वो पॉजिटिव रहे और हमें वैसे पूर्णतः विश्वास है कि कुछ मांगें थोड़ी बीच में अटकी हुई है तो उन पे गौर किया जाएगा और वो सारी सोल्व हो जाएंगी।
कौन सी ऐसी कौन सी मांगे हैं जिन पर पेच फंसा हुआ है? खासतौर पर यदि हम पावर का जिक्र करें, बी बीस लाख से घटाकर जिसे दो लाख किया गया, क्या उस पर जो है कोई पेच पेच फंसता हुआ नजर आ रहा है? जिस तरीके से हमारी भी सरपंचों से बातचीत हुई तो सरपंचों का कहना है कि पाँच लाख तक का प्रस्ताव जो है वो मुख्यमंत्री की तरफ से दिया गया और हमारी मांग थी कि दस लाख इसे किया जाए, लेकिन दस लाख करने को लेकर जो है कुछ पैटर्न टेक्निकलिटीज़ को जो है इसमें ऐड ऑन किया गया। क्या है आखिर इस मामले में बताएं, क्या कुछ रहा?
नहीं, पावर की बात आती है तो हमने ना तो दो का जिक्र किया ना हम पाँच का कह रहे हैं। हम तो जो हमारे अधिकार हैं उनको पूर्ण रूप से देने के लिए बोल रहे हैं और उस पर सहमति हो जाती है तो सभी बातों की सहमति है, सही हो जाएगा। और जहाँ तक जहाँ तक लगता है देखो पॉजिटिव ही होगा, नेगेटिव लेके नहीं चलते सकते इसको।
आज जी, ये बताएं कौन सी ग्राम पंचायत है आपकी और क्या नाम है आपका?
सिरसा जिला में है ग्राम पंचायत माखोसरानी, सुभाष नाम है जी। पेच इस पे वो जो etendering का मामला है उसमें टेक्निकल कुछ फॉल्ट है, उसी को लेके पेच फंसा हुआ है। और दो की पाँच की वो हमारी डिमांड नहीं थी, हमारा ओनली etendering को जो सिस्टम है ना उसका ठेकेदारी पर था और sarpanch का काम करने का उसमें जो गैप रखा है ना उसको लेके समझाया था। वो शायद मुख्यमंत्री को कुछ बातें समझ में आई है, उसके बाद में उन्होंने टेक्निकल विंग से बात की और इसीलिए सुबह मीटिंग का रखा था, तो शायद सोल आउट हो जाएगा आज।
जिस तरीके से हमारी सरपंचों से बात हुई कल देर रात, जब हमारी सरपंचों से बात हुई तो सरपंचों का साफ तौर पर कहना था कि पूर्व की सरकार यानी कि कांग्रेस की सरकार द्वारा भी बीस लाख से अबव के जो काम थे वो etendering के माध्यम से ही होते थे, लेकिन हमारी पावर्स को जो घटाने का काम किया है उससे जो है वो काफ़ी नाराज़ दिख रहे हैं और उस पर जो है वो कोई सहमति बनती हुई नजर आ रही है। पाँच लाख, दस लाख, हालांकि आपकी तरफ से पचास लाख की बात कही गई कि हमारी पावर्स जो है वो पचास लाख तक बढ़ाई जाए। आपने जब खुद मेमोरेंडम के ऊपर जिस बात का जिक्र किया कि पचास लाख की पावर जो है वो हमारी बढ़ाई जाए, तो जाहिर तौर पर इस मुद्दे पर चर्चा जरूर हुई होगी।
हमारी मांगे सब सबसे पहले तो ये संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में जो उनतीस अधिकार हैं उसी को लेके हुई थी। बाद में etendering पे etendering पर यही सारा मुद्दा इसी पे चला था, जो मुख्यमंत्री को हमने समझाने की कोशिश की। etendering में सीधा सीधा सिस्टम यही है कि इनमें जो ये जो ठेकेदार काम करता है और जो sarpanch काम करता है उसमें काफ़ी डिफरेंस है। वो ये टेक्निकल
बातें घुमाने के बजाय मैं सीधे मुद्दे पे आना चाहूंगा कि आखिरकार बातचीत हुई क्या? etendering को लेकर बवाल तो यही है कि बीस लाख से जो दो लाख की गई है उसे पचास लाख किया जाए, प्रस्ताव क्या रखा गया?
प्रस्ताव हमारा तो पचास लाख का है, तो इसी को लेके आज मीटिंग और है, तो हो सकता है जैसे भी मुख्यमंत्री कुछ सोच समझ के आए, सुबह हमारा फाइनल हो जाएगा।
चलिए, आप भी काफ़ी सोच समझ कर आए हैं क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, लेकिन फिलहाल की स्थिति में ये बताएं कि कब जो है वो तमाम sarpanch जो है वो यहाँ पर पहुंच जाएंगे, कब मीटिंग जो है वो शुरू होगी?
बस पंद्रह मिनट बाद हो जाएगा, दस बजे मीटिंग हमारी स्टार्ट हो जाएगी और आज ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लगभग आधे घंटा आधा घंटा मानो एक घंटे में ग्यारह बजे सारा डिसीजन फाइनल आपके सामने हम सारा बता के जाएंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। होप करते हैं कि तमाम पूरा मामला जो है वो आज निपट जाए। जी तमन्ना, जिस तरीके से हमारी सरपंचों से बातचीत हुई तो सरपंचों का साफ तौर पर कहना था कि जो मांगे हैं उसको लेकर जो है हालांकि sarpanch बोलते हुए दिखाई नहीं दे रहे, लेकिन कल देर रात का यदि हम जिक्र करें तो देर रात को जो है वो सरपंचों द्वारा साफ तौर पर कहा जा रहा था कि मुख्यमंत्री की तरफ से जो प्रस्ताव रखा गया है वो पाँच लाख का प्रस्ताव रखा गया है, उसके बाद दस लाख की भी प्रस्ताव की बात की गई, लेकिन जो टेक्निकलिटीज़ और पैटर्न्स जो उसके अंदर एड ऑन किए गए उन पैटर्न्स पर जो है वो सहमति नहीं बनी। तो जाहिर तौर पर आज इसी बिंदु पर जो है वो चर्चा होगी और लगभग आधे घंटे के बाद यानी साढ़े दस या पौने ग्यारह बजे के करीब जो है वो नतीजा सबके सामने होगा कि आखिरकार ये बैठक जो है वो सफल रहती है या फिर ये बैठक जो है वो बेनतीजा रहती है।